Hey guys, this is Mukul Shama aka Stuff Listings. Welcome to another episode of Tech Stuff. Before starting the video, if you're new to the channel, don't forget to subscribe to Stuff Listings. आज की वीडियो को लेक टर्गेट हम दोसों को लेके चलते हैं. कल की वीडियो को दोसों से उपर लाइक्स देने के लिए थैंक्स अलोट और आज भी अपना जितने आप लाइक्स कर सकते हैं, कीजिए. स्टार्टों से आज की निउस, बहुत सारे संप्संग के स्मार्टफोनों सब लाउच होने वाले हैं, सबसे पहले हम स्टार्टों करते हैं, की अपकमिंग फोलडबल स्मार्टफोन से, जिसका नाम हो सकता है, सेंसंग एक्सी फोल्ड 2 रखा जाए, अब उसके बारे में, में सेंसर देखने को मिलेगा, Qualcomm Snapdragon 865 chipset की होने के पूरे-पूरे chances है, up to 12GB of RAM हमें देखने को मिल जाएगी, 1TB internal storage हमें expect कर सकते हैं, इस smartphone से, आगे बढ़ते हैं, Samsung Galaxy S11e की तरफ, Samsung Galaxy S10e जो हमारा एक kind of light variant था, S10 का, similarly S11e भी launch होगा, इसके बारे में आज हमें इसमें 5G support हमें देखने को मिलेगी, which is not that surprising in my opinion because ये smartphone 2020 में launch होना है, और 2020 में almost जितने भी flagship smartphones जो company launch करेगी, उनमें 5G support हमें देखने को मिलेगी, मिलेगी, alongside that, 25W fast charging, इसमें अब confirm होगी है, कि S11e जो होगा smartphone, 25W fast charging इसमें support होगी, आगे बढ़ते हैं, Samsung Galaxy A71 smartphone की तरफ, जो हमारी A11 या A21, AX1 series जो Samsung की है, उसमें बहुत ही एक interesting turn of events चल रहा है, first of all, जो हमारे Samsung Galaxy S10 light और Note 10 light, जो कि December महिने में ही launch होने वाले हैं, वो भी हमारे rebranded होंगे, A series के smartphone में, so similarly, एक नया smartphone आज निकल के लग रहा है, और जो मारे Note 10 light होगा, उसका भी design more or less हमें front में same देखने को मिलेगा, centrally aligned एक हमें punch hole camera देखने को मिलेगा इसमें, अभी के लिए specifications तो confirm नहीं है, कुछ leaks बगारे नहीं निकल गया है, but this is how the upcoming Samsung Galaxy A71 will look like, light smartphones आजकर एक ने ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, Samsung जैसा कि आप screen पर भी देख सकते हैं, so this is how the OnePlus 8 light is going to look like, confirmation दो भी नहीं है, but most of the times 911 mobiles जब भी एक ऐसे unofficial renders publish करता है, so legit ही होते हैं, so you can take it as confirmed only, अब अगर हम design की बात करें, तो हमें पीछे एक rectangular camera layout देखने को मिल रहा है, top left side पर नीचे हमें USB Type-C charging port देखने को मिल रहा है, और back हमें एक glass back देखने को मिलेगी, OnePlus 8 light के साथ, अगर आप back की तरफ ध्यान देतो हो, वहां पर हमें कोई rear mounted fingerprint scanner नहीं देखने को मिल रहा है, जिससे मुझे भी यही लग रहा है, और almost confirmed ही लेकी चलिए कि एक under display fingerprint scanner भी हमें OnePlus 8 light में देखने को मिल जाएगा, आगे बरते हैं Realme की तरफ, Realme का एक smartphone RMX 2030, BIS certification उसको मिल चुकी है, और 3C certification, NBTC certification, almost, जितनी भी major certifications है, Chinese कह लिजी है, Indian कह लिजी है, उसको मिल चुकी है, अब एक नई news निकल के आई है, confirmation लेके चलिए कि यह Realme 5i होने वाला है, so if you are not aware, Realme 5 Series में Realme 5, Realme 5 Pro, Realme 5S अलरड़ी लॉंच हो चुकी है, अब एक चोथा smartphone होने वाला है, जो इस Series में हमें देखने को मिलेगा, launch date की जहां तक बात है, तो कुछ लोग इसमें हमें predict करके बता रहे हैं कि हो सकता है Realme XT730G के साथ लॉंच हो जाए, बट कहीं न कहीं मुझे 2030 तो मेरे हिसाब से January में launch होना चाहिए, बट अगर December में launch हो जाए तो मेरे को ज्यादा हरानी नहीं होने वाली है, एक event Realme की आई रही है, उसके बारे में अगली news में हम बात करते है, अब बात करते है, Realme XT730G और Realme की True Wireless Earbuds जो है हमारे launch होने वाले थे, कल की news में आपको बता रहा था कि हो सकता है, 18 को launch हो जाएं, बट ऐसा नहीं है, वो एक दिन पहले launch हो रहे है, 17 December को ये दोनों चीज़ें लाँच हो जाएंगी, कंपनी ने इसको confirm कर दिया है, Francis Wang, जो हमारे CMO है Realme के, उन्होंने कल ट्वीट पे बताया, मेरा ये एक thread था, उसमें किसी एक follower ने लिखा कि भई, ये हमें कब देखने को मिलेगा, तो Francis ने हमें कमेंट कर दिया, December 17, Alongside that, कुछ major tech publication websites है, Tech Radar होगी, NDTV होगी, उन लोग को already company ने launch event का invite दे दिया, जहां पर सिधा-सिधा हमें दिख रहा है, कि भई, launch event हमारी 17 December को ही है, अब जहां तक बात है, Realme XT730 GQ, उ कि इसका price, starting price around 18,000 हो सकता, बहुत सारे followers ने मिर से पूछा कि इसका price क्या होगा, around 18,000 आप expect कीजिए, 15-16,000 की अगर हम expectation लगाएंगे, तो आगे जल के हमें disappointment ही देखने को मिलने वाली है, मेरे साब से 18,000 का starting price हो सकता है, देखते हैं क्या बनता है, of course, आपकी तरह मैं भी य wireless earbuds की तरफ, कल company ने इसको company ने already official कर दिये, this is how the realme earbuds or earbuds or whatever the company calls them, this is how they are going to look like, 3 color variants अब निकल के आ चुके है, first of all, Francis ने खुद yellow color का जो हमारा earbuds है, वो पहन के हमें tweet किया, उसके बाद Francis ने black earbuds को हमें दिखाया कि this is how the black color variant of the realme true wireless earbuds are going to look like, and 30 number पे श्री हरी जिन्हों ने अभी- अगर आपको पता होगा, so वहां के लिए वो काम करते थे, and उन्होंने white color variant इसका earbuds का दिखाया, अब लोग speculate कर रहे है कि इसके और भी color variants देखने को मिल जाएंगे, but ऐसा नहीं है, realme का अगर आप official tweet कल का देखने तो उन्होंने इस इसको reveal करने से पहले कहा था, कि there are 3 color variants in total, which we are going to reveal in the coming time, so 3 color variants थे, yellow, black and white, which we are going to get on 17th of December, आगे बड़ते हैं, OPPO की तरफ, OPPO का एक नया smartphone, OPPO CPH2030 करके, एक model number है, वो आज BAS certification मिल चुकी है, smartphone को, अब कुछ लोग इसको प्रेट कर रहे हैं कि OPPO Reno 3 smartphone या 3 pro smartphone हो सकता है, जब इंडिया में launch हो, और कुछ लोग कह रहे होता है, बड़ ऐसा नहीं है, जब global launch या Indian launch होती है, OPPO के Reno smartphones की, तो CPH model number भी यूज करती है, company, so हो सकता है, OPPO Reno 3 series में ही ये launch हो, अगर नहीं भी launch हो, तो कोई एक नया smartphone हो सकता है, जो की 2020 में ही हमें देखने को मिलेगा, इंडिया में definitely हमें देखने को मिलेगा, बिकिस BIS certification हमारी Indian certification है, वहाँ पर ये smartphone हिट कर चुका है, आज की last news और सबसे important news, of course, Redmi K30, जो की हमारा December 10th को launch हो रहा है, उसके बारे में कुछ और नई news निकल के आई है, first of all, इसका retail box और इसकी live shots और नई लीग होई है, कल मैंने tweet भी किया था, retail box पे हमें 6GB, 120GB का एक memory variant confirm हो गया है, confirmation तो already हमें थी, इसके 3 variants आने वाले है, 6, 12, 8GB वाले और 64GB, 128GB और 256GB memory variant हमें देखने को मिलेंगे, so retail box ने once again confirmation करती है, combination की 6, 128 variant भी होगा, इसका मतलब 6, 64, 6, 128, 8, 128 और 12, 256 हमें variants हमें expect कर सकती है, आगे बढ़ते है, phone के अगर आप back पे देखें, तो जो एक company का शुरू में ज Hybrid SIM Slot, so इससे एक और चीज़ confirm हो चुकी है, expandable storage option भी हमें देखने को मिलेगा, Redmi K30, 5G और 4G दोनों के साथ, जहां तक expandable storage की बात है, hybrid होगा, या तो दो SIM card लगा सकते हैं, या एक SIM card और एक memory card लगा सकते हैं, which is kind of normal, इंडिया में जब लाँच होगा, तो हो सकता है, company Redmi Note 8 series के Alongside that, company ने अज 2-3 और posters निकाले, 1st poster में हमें 3.5 mm headphone jack confirm हो गया है, Redmi K20 series में हमारा top पे था, इसमें हमारा bottom पे देखने को मिलेगा, Alongside that, USB Type-C charging port और speaker grill भी आप screen पे देख सकते हैं, so ये चीज़ें कुछ confirm होके आई हैं, Alongside that, जो white color variant जो कुछ time पर लीक हो था, आज उसको भी company ने confirm कर दिया कि this is how the Redmi K30 white color variant is going to look like, and last चीज़ आज की जो हमारा side mounted fingerprint scanner हमारा Redmi K30 में आने वाला था, company ने आज ऑफिशियल इसको confirm कर दिया कि यहां पे होगा, हमें side पे देखने को मिलेगा, उससे कहीना कहीं लग रहा, LCD display ही हमें देखने को मिलेगी, Redmi K30 के साथ, AMOLED नहीं है, so there you go guys, that's all for today, I hope you liked the video, if you did like the video, don't forget to like, share and subscribe, if you haven't already, feel free to ask as many questions as possible, because tomorrow we are having yet another episode of Sunday Stuff, God bless you all, peace.